अर्थपकाश देखने वाले तमाम भाईयों भेनों को डॉक्टर स्वास्तिक शर्माकार नमस्कार प्यारे भाईयों जैसे आप सबको गया थै कल को रैली वी थी रोतक के अंदर और निरिंदर मोधी जी प्राइम निस्टर हमारे बीच में आए आज हम उस रैली की स्मिक्षा कर रहे हैं और इससे पहले मैं एक बात आपको बता देना चाहता हूं कि जिस तरह महाभारत के अंदर संजे ने धित रास्टर जी को पूरे महाभारत का वर्नन किया था उसी तरह से अर्थपकाश टीवी ने भी कल वहां से लाइव टेली कास इस रैली को किया और आप सब द प्रोग्राम के अंदर गवर्नर हो स्टेट का चीफ सेक्टरी हो डी जी पी हो प्रिंसिपल सेक्टरी हो इसका मतलब कि वह रैली नहीं है वह एक सरकारी प्रोग्राम है अगर रैली की बात करें रैली हम तब कह सकते हैं जो कोड ओफ क्रट लगा हो और कोई पुलिटिकल पा में बदत्रों में स्कुलों में लंच्टाइम में सबी लोग बैठ कर बात चित करेंगे इस रहली का किस तरह से इंपक्ट हुआ और आज अर्थपकाश भी उन लोगों साथ जुड़ चुका है और सबसे पहले हम आपको बात आते हैं कि सरकारी तरिक्के से कि यह रहली किस तर राइडिंग करते हुए भारती जंता पार्टी की जंडे लेकर जा रहे थे और मुंडलाना से कुछ आगे जाकर जहां पर कोई पुलिस वाला नहीं खड़ा था एक वोलंटियर नैशनल हाइवे का डाइवर्ट कर रहे थे ड्रॉंग साइड की तरफ कि आप दूसी तरफ से चले जाओ आगर वहां पर भी बहूत बड़ा हासा हो सकता था और स्कूली बस सकोऊनल होना चाहिए वहां था कि किसीजार्ट के पर नहीं देंगा देखा और दूसी ह Wish नहीं संटा it कुछ ना कुछ कामियां रह जाती हैं यह कामियां उसके अंदर हम इंक्रूड कर सकते हैं और जो सेकंडरी बात है कि वहाँ पर वह भी करमचारी थे जो धूप के अंदर हुम हुमिडेटी वाली धूप के अंदर इतनी गर्मी में खड़ कर चाहाए SP हो रोत चाहाए DSP हो चाह आई जी रैंच के हो चाह सरकारी मलाजम हो उन्हों सब इने बड़ी मुस्तेदी के साथ ये प्रोग्राम और सफल करने में अपनी पूरी शमता दखाई वो सब बधाई के पातर है और इसकी बात एक बात आपसे और करना चाहूंगा कि रैली टोटली इको फ्रेंडली थी आ लिए हर्याना सरकार इतने बड़े और जन के लिए इंटरनेशनल फेम के जो हमारी प्राइम निस्टर निंद्र मोदी जी हैं उनको वह रैना में आए और इतने बड़े आयोजन का जो नों सफल अयोजन किया उसके लिए हर्याना सरकार वाकर ही बधाई की पातर है अब हम चलते हैं और सबस्ड़ी बात को अर चलते हैं प्राइम रूंस्टर मोदी ने अपने भाषण के अंदर कॉर भी इतनी बात पूरी कंसेंटेट की अपनी सो दिनकी सरकार की उस्रों के बारे में और हर्याना सरकार की उस Fortiamation के ज वार्याना सरकार कि रोतक का हमें लोकल बंदा इतना नहीं मिला इतना बहार से लोग आये थे यह भी बहुत पुड़ा पोस्टिक फैक्टर है अगर हम एनलाइज करेंगे प्लिटिकल त्रिक्के के साथ लेकिन लोग थे लेकिन रोतक के कम थे दूसी जगह से लोग आये थे अब हम बात करते है निरिंदर मोदीज के भाषन की यहाँ से हम शुलू होते हैं और सारे प्लिटिकल जो पार्टीज हैं यहां से उनको बहुत कुछ अगर वो देख रहे हैं हमारी इंट्रिव्यू देख रहे हैं स्मिक्षा देख रहे हैं यहाँ पर उन्हें बहुत कुछ पता चलेगा की हर् भाषन की शुरुआत को संभोधित किया और उस भाषन में उन्होंने एक बात जो की जो आप जहन में रखना यह बहुत बड़ी बात है जो हमने रैली को बड़ी बारीकी से देखा इस रैली में मोदी जी ने एक बात कही कि जब मैं 2001 में गुजरात का मुख्य मंत्री बना उस से माननी मनोहरलार खत्टर जी के बारे में लोगों की बड़ी धार नहीं थी लेकिन मनोहर जिसत्रा ऎकुति की ट weave, उसी तरह से मनोwarming खटर जी ने भी हर्यान की की इसका मतलब यह और उनूंब एक बात और कहें कि नमोहर मनोहर नमोहर इसका मतलब की नरिंदर मोधी और मनोहर एक ही चीज हैं हम दोनों एक हैं बिलकुल लग नहीं है इससे बहुत बड़ी बात पता चलता है कि ये ओपोईशन पार्टी से भी बात समझें कि एकता और उन्शाशनता कितनी बड़ी बात है उस पार्टी में कि उन्होंने सपस्ट कह रिया कि मैं ही मनोहर लाग हूँ नमोहर के इस वाक्य के साथ और इसमें पार्टी में उन लोगों को भी सीख मिल गी कि अगर उन्होंने अपने पहली बाप अगर हम अब चलते हैं पहली बली लाइंग पर जिसमें उन्होंने ये कहा थी 2001 में मुझे भी दिक्क्त आई थी और मनोहर लाग जी को दिक्क्त आई थी इसका प्राइम मिस्ट के दमाग में एक एक बात है स्वार्टी तोर पर खट्टर साब को किस तरह से दिक्तों का सामना करना पड़ा इसमें उन लोगों के लिए ये बहुत बड़ी वार्णिंग है बीजेपी के अंदर जिनके कान खट्टर साब को मनोहला खट्टर जी को प्रोल्म आई ये भी बड़ी बात है और उन्होंने अकल समझ लिया हुआ कि आने वाले एलेक्शन के अंदर माननी है मनोहला खट्टर का प्रोग्राम था पन्ना प्रमुखन में बहुत अच्छे त्रिक लोगों के बीच में जाकर उन्होंने अपना अधायत्तव निभाया और प्रोग्राम भोत वोग अच्छा रहा और सबस्वरी बात है जहां पर बात करेंगे हम जो लोग काम कर रहे थे उनकी हमारा मीडिय भी प्रशिशा करनी चाहिए जो वाका ही जो अंदार कॉर्ड काम कर रहे थे उसका अक्ष्रे यह है कि सभी अपनी डूटिय नभा रहे थे जैसे रजीव जैन जी मीडिया अडवाइजर है और साथ में जोहार यादव जी जो हमने खुद देखा सभी मीडिया के साथियों देखा यह मैं बात वो कह रहा हूं कोई एक पक्ष की बात नहीं कर रहा और जोहार यादव जी थे अमित आरेजी थे उन्होंने अपना एरिया बाटा हुआ था रजीव जैन जी कभी मीडिया सेंटर में जाते थे पत्त्रगारों को दिक्कत ना हो जोहार यादव जी फिर इदर आजेते थे गैलरी के इंदर आजेते थे ते अमित आरेजी कैमरों को पर सा जाते थे इस त्रिक के से उन्होंने बहुत अच्छी तरह से टीम और्गनाइज की हुई थी ताकि कि किसी को दिक्कत ना हो और एन वक्त पर हम देखकर यह हरानी हुई कि हरयाना के मीडिया का रहे हैं इससे यह मेसेज जाता है दूसरी पार्टियों के लिए भी कि भारती जन्ता पार्टी पूरा रूप से अनुशाषत पार्टी अनुशाषन में रहकर उन्होंने रहली की और सेक्रिंड बात यहां से बात करते हैं दूसरी पार्टियों के लिए कल के प्रोग्रा जी उस समय जब बीजेपी अपने कारेकरतों को लेकर प्रोग्राम कर दी थी उसी समय राजनीतिक शेशन किया जाए हुड़ा जी अपने किरन चोधरी जी के अवास में उनको मिलने जा रहे थे अब कल की रैली के बाद ये कांगर्स को पता चल जाना चाहिए कि कांगर्स को अ आइनल्डी और जजपा के लिए भी है कि अगर आइनल्डी जजपा कठे हो जाए तब ही ये आने वाले युद्ध के अंदर भारती जनता पार्टी को चुनुक्ती दे सकते हैं अगर ये कुछ नहीं हुआ तो अगला एलेक्शन ये ना हो कि एक तरफ़ा हो जाए जो महौल है हर्याना का एक तरफा-election हो सकता है ये पुरी रिपोर्स थी है जो हमने आप को आप बीच में दी है और यही कंक्लूजन हर्याना के लोगों के मन में भी है election हर पार्टी कहती है कि political election हो जिसमें विपक्ष भी आये लेकिन विपक्ष को इस वक्त कल की rally से यही सीख लेनी चाहिए कि हमें एक होना पड़ेगा चे कांगर्स है चे जजपा है चे आइनलडी अगर मकाबला करना है आने वाले युद्ध का महा संग्राम का जो पहुत ही जल्दी हर्याना के अंदर होने वाला है नहीं तो ऐसा नो कि भारती जन्तापार्टी द्वारा से फिर सकता पे काबिज हो जाए और विपक्ष को विधान सवा के अंदर विपक्ष की सीटों पर बैठने के लिए मजबूर होना पड़े यह exclusive report थी हमारी कल की विजे सिंकल प्रैली की डॉक्टर स्वास्तिक शर्मा ताज़ा अपडेट्स के लिए अर्थपरकास टीवी को सबस्क्राइब करें और बैल आइकन को प्रेस करें